गुड मॉर्निंग दोस्तों। चलिए कल तक आप आईएमएफ पूरा कंप्लीट कर चुके थे अंतर्राष्ट्रीय संगठन में, तो आज आपका उसका नेक्स्ट संगठन पढ़ते हैं आईएलओ, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। चलिए इसके बारे में कुछ पढ़ते हैं, क्या क्या आखिर कब इसका स्थापना हुआ, कौन कौन से देश इसमें शामिल हैं, क्या क्या इसका कार्य है, ठीक है, क्या क्या इसके उद्देश्य हैं, ये सब सारे पढ़ते हैं। तो इसका स्थापना जो हुआ था 1919 में हुआ था, ठीक है, इसका स्थापना 1919 में हुआ था। कैसे हुआ था? वर्साई की संधि के तहत स्थापित हुआ था। वर्ष 1986 में संयुक्त राष्ट्र की विशिष्ट एजेंसी बना। कब? 1946 में संयुक्त राष्ट्र की विशिष्ट एजेंसी बना। मुख्यालय इसका जिनेवा है। सदस्य देशों की जो संख्या है इसमें 187 है, एक सौ सतासी देश इसमें शामिल हैं आईएलओ में। सार्वभौमिक और अस्थायी शांति के लिए, सार्वभौमिक और अस्थायी शांति के लिए सामाजिक न्याय पर बल, ठीक है। सम्मानजनक कार्य एजेंडा के उद्देश्य, इसके उद्देश्य क्या है, ठीक है, कार्य के मानकों, सिद्धांतों और अधिकारों को निर्धारित करना और उन्हें लागू करना इसका सिद्धांत सम्मानजनक एजेंडा है, ठीक है। महिलाओं और पुरुषों के लिए अच्छे रोजगार और आय के अधिकाधिक अवसर सृजित करना, ये इनका कार्य है। सभी के लिए सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना, ये भी इनका कार्य है। त्रिपक्षीय और सामाजिक संवाद को बढ़ावा देना, ये भी इनका कार्य है। उद्देश्य में आपका बताना चाहेंगे, उद्देश्य आपका अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकृत मानव तथा श्रम अधिकार को बढ़ावा देना, सामाजिक न्याय प्राप्त करना। प्रकाशित मुख्य रिपोर्ट, इसके रिपोर्ट कौन-कौन से प्रकाशित करते हैं? एशिया प्रशांत रोजगार और सामाजिक आउटलुक जारी करता है, आईएलओ के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। वैश्विक मजदूरी रिपोर्ट, ये भी आईएलओ रिपोर्ट जारी करती है। विश्व रोजगार और सामाजिक आउटलुक, ये भी आईएलओ द्वारा जारी किया जाता है। सामाजिक संवाद रिपोर्ट, विश्व सामाजिक सुरक्षा रिपोर्ट, ये सारे रिपोर्ट आईएलओ के द्वारा जारी किया जाता है। आईएलओ के साथ भारत का क्या संबंध है? भारत आईएलओ का संस्थापक सदस्य है, ठीक है। भारत जो है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का संस्थापक सदस्य है। भारत ने इसके आठ मौलिक कन्वेंशन में छः का अनुसमर्थन किया है, किंतु दो को नहीं अपनाया है।
और इनमें से दो कौन कौन से हैं? ये है एसोसिएशन की स्वतंत्रता और संगठित होने के अधिकार का संरक्षण कन्वेंशन 1948, दूसरा संगठित होने और सामूहिक सौदेबाजी का अधिकार कन्वेंशन उन्नीस सौ उनचास। ये दोनों को अनुसमर्थन नहीं किया है। ठीक है, चलिए अगला संगठन पढ़ते हैं। आपका अगला संगठन है G twenty, group of twenty. इसका परिचय है, स्थापना वर्ष इसका उन्नीस सौ निन्यानवे है, उन्नीस सौ निन्यानवे में इसका स्थापना हुआ था। जी ट्वेंटी के सदस्य देशों के अन्य उभरती बड़ी अर्थव्यवस्थाओं को शामिल करने के लिए एक नए संगठन जी ट्वेंटी की स्थापना की थी। ठीक है, किसने किया था? जी सेवन के सदस्यों ने अन्य उभरती बड़ी अर्थव्यवस्थाओं को शामिल करने के लिए, जी जी सेवन जो जो कंट्री थे और अन्य जो जितने भी नए जो संगठन, नए जो अर्थव्यवस्था जो ग्रो कर रही थी, ठीक है, उभरती हुई अर्थव्यवस्था को शामिल करने के जी ट्वेंटी की स्थापना किया गया था। इसमें यूरोपीय संघ, यूरोपीय संघ है यूएन, ठीक है, और उन्नीस देश शामिल है। इसमें कौन कौन है? वही मिला के आपका उन्नीस देश हो गया और यूएन, ठीक है, बीस देश टोटल मिला के जी ट्वेंटी हो गए, जिसमें से उन्नीस देश है और एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है यूएन, उसी को मिलाकर बीस हो जाते हैं। यह एक अनौपचारिक अंतर सरकारी संगठन है, अंतर सरकार अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग का प्रमुख मंच यह है। वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंकों के गवर्नर का मंच है। ठीक है, ये सब सारे उसमें भाग लेते हैं। इसका कोई इसका कोई अस्थायी सचिवालय नहीं है, इसका कोई अस्थायी सचिवालय नहीं है। समकालीन विषय इसके अंदर जो आते हैं, व्यापार है, उद्यमिता है, कृषि है, रोजगार है, स्वास्थ्य है, ऊर्जा, भ्रष्टाचार, महिला सशक्तिकरण, आतंकवाद, ये इसके अंदर इनके विषय रखे गए हैं जो वहाँ पर उठाया जाता है। जलवायु परिवर्तन हो गया, जैव विविधता, सतत विकास, ये सारे वहाँ पर उठाए जाते हैं। अब इसका प्रमुख तथ्य क्या है? प्रमुख तथ्य में आपका हो गया, इसका अध्यक्ष अगले एक वर्ष के लिए संगठन का एजेंडा तय करता है। जो भी इसका अध्यक्ष तय किया जाता है, ठीक है, अगले एक वर्ष के लिए इस संगठन का एजेंडा वही तय करता है और शिखर सम्मेलन की मेजबानी करता है, और शिखर सम्मेलन की मेजबानी भी वही करता है। आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, ओईसीडी आदि इसकी बैठकों में भाग लेते हैं। आईएमएफ भी इसमें भाग लेता है, वर्ल्ड बैंक भी भाग लेता है, ओईसीडी भी इसमें भाग लेता है। आखिर इसका उद्देश्य क्या है? इसको बनाने के पीछे कुछ तो उद्देश्य होगा। तो आखिर उद्देश्य क्या है?
जी ट्वेंटी बनाने के पीछे उद्देश्य क्या है? यह वैश्विक जीडीपी के पचासी प्रतिशत का प्रतिनिधित्व करता है। ये जी ट्वेंटी जो कंट्री है सारे, सभी का वैश्विक जीडीपी का जितना भी विश्व में विश्व वैश्विक जो जीडीपी है जीडीपी है उसका पचासी प्रतिशत प्रतिनिधित्व सिर्फ ट्वेंटी कंट्री करते हैं, ठीक है, एक यूएन मिलाकर पचासी प्रतिशत प्रतिनिधित्व करता है। वैश्विक व्यापार में इसकी साझेदारी या हिस्सेदारी, जितना भी पूरे विश्व में जितना भी व्यापार होता है उसमें से सेवेंटी फाइव परसेंट, पचहत्तर परसेंट जी ट्वेंटी सदस्यों के द्वारा भागीदारी या हिस्सेदारी किया जाता है। सेवेंटी फाइव परसेंट बीस संगठनों के द्वारा। यहाँ विश्व की दो तिहाई जनसंख्या निवास करती है। दो तिहाई जनसंख्या मतलब तीन में से दो सिर्फ यही कंट्रियों में, जी ट्वेंटी कंट्रियों में निवास करती है। फोकस जो क्षेत्र है, वित्तीय क्षेत्र के विनियमन और निरीक्षण में सुधार, ऋण प्रबंधन, विनिमय दर में स्थिरता, ये सारे इनके कार्य हैं। और भी है कार्य जी आपका अंतर्राष्ट्रीय मानक और संहिता लागू करना, कर संबंधी सूचनाओं का हस्तांतरण, राजकोषीय नीति। जी ट्वेंटी और भारत, इन दोनों के बीच आखिर क्या संबंध है, तो बताना चाहेंगे भारत जी ट्वेंटी का सदस्य देश है, ठीक है। भारत एक दिसंबर 2022 से तेईस नवंबर 2023 तक के लिए इसका अध्यक्ष चुना गया है। अभी अध्यक्षता कौन कर रहा था 2023 तक? अभी नवंबर तक करेगा, ठीक है, नवंबर तक, एक दिसंबर 2022 से तेईस नवंबर 2023 तक के लिए इसका अध्यक्ष चुना गया है। जी ट्वेंटी का अध्यक्षता अभी इंडिया कर रहा है। जी ट्वेंटी के 2023 के शिखर सम्मेलन की थीम है वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देख लीजिएगा। जो भी हम पढ़ा रहे हैं उसको नोट्स बनाते जाइए क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है। अक्सर हर एग्जाम में संगठन पूछ लिए जाते हैं और सारे महत्वपूर्ण संगठन में एक साथ संकलित करके लाया हूँ, इसे कोई दिक्कत नहीं, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। अभी फिक्र हो कि आप इसको नोट्स बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पूरा ऑथेंटिक है, कोई दिक्कत नहीं आपको। जी ट्वेंटी के दो हज़ार तेईस के शिखर सम्मेलन की थीम वसुधैव कुटुंबकम, वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य इसका स्लोगन है, थीम है, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट संगठन आपका हो गया जी सेवन। इसका परिचय है, स्थापना वर्ष 1975 है, 1975 में इसका स्थापना हुआ। दुनिया की सबसे सबसे बड़ी विकसित अर्थव्यवस्थाओं का अंतर सरकारी संगठन ये है। सदस्य देश इसमें सात है, सेवन्थ है। प्रमुख तथ्य इसका आपका हो जाएगा, यह अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक और मौद्रिक विषयों पर विचार विमर्श करने के लिए समय समय पर बैठकों का आयोजन करता है। क्या करता है? अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक और मौद्रिक विषयों पर, अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक और मौद्रिक विषयों पर विचार विमर्श करने के लिए समय समय पर बैठकों का आयोजन करता है जी सेवन कंट्री। या कोई आधिकारिक संगठन नहीं है, कोई ऑफिशियल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। इसके लिए इसे अपनी अनुशंसित योजनाओं और नीतियों को लागू कर, लागू कराने के लिए कोई शक्ति प्राप्त नहीं है। अगर किसी प्रकार की कोई नीति बनाई जाती है तो उसको लागू करवाने के लिए इसके पास कोई शक्ति प्राप्त नहीं है। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में विश्व बैंक के साथ मिलकर अत्यधिक ऋणग्रस्त गरीब देशों के लिए बहुपक्षीय ऋण राहत पहल शुरू की थी। कब की थी? उन्नीस सौ छियानवे में शुरू की थी उस समय। यूरोपीय आयोग इसकी बैठकों में भाग, यूरोपीय आयोग इसकी बैठकों में भाग लेता है, ठीक है। यूरोपीय आयोग है इसकी बैठकों में भाग लेता है या आईएमएफ के साथ भी कार्य करता है। जी एट पहले क्या था? जी एट, जी एट से जी सेवन बना। जी जी सेवन बनने के पीछे रीजन है, जी एट में आपका रूस भी था, लेकिन रसिया को इससे निकाल दिया गया। निकालने के पीछे रीजन है क्रीमिया को पर कब्जा करना, ठीक है। 2014 में रूस के द्वारा क्रीमिया पर कब्जा कर लिया गया, ठीक है, जिसके कारण क्रीमिया पर कब्जा करने के बाद रूस को संगठन से बाहर कर दिया गया। इसे जी सेवन से, जी सेवन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। पहले जी एट था, अब जी सेवन के नाम से जाना जाता है। तो चलिए जी सेवन में कौन कौन से कंट्री आखिर है? तो कंट्री है आपका फ्रांस है, कनाडा है, जर्मनी है, इटली है, जापान है, यूनाइटेड किंगडम है, यूनाइटेड किंगडम है, यूके, संयुक्त राज्य अमेरिका। ये सात कंट्री अभी हैं। एक था रूस आपका, रसिया, वो हटा दिया गया इसे। आखिर ये पर्यावरण पहल भी करता है, ऊर्जा दक्षता सहयोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय भागीदारी, G eight action plan for climate change, G seven और भारत इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है वो भी देख लेते हैं। भारत जी सेवन का सदस्य नहीं है, भारत जी सेवन का सदस्य नहीं है, वो आप जानते हैं, आपको पीछे भी बता चुका हूँ, ये नहीं है। कौन कौन सी कंट्री है? फ्रांस है, जर्मनी है, यूनाइटेड किंगडम है, संयुक्त राज्य अमेरिका है, कनाडा है, इटली है, जापान है, ठीक है। ये सारी कंट्री है। इंडिया इसका सदस्य नहीं है। भारत इसकी शिखर बैठक में शामिल हो रहा है, भारत इसकी शिखर बैठकों में शामिल होता रहा है, ठीक है। वर्ष 2020 में अमेरिका ने अमेरिका ने भारत को इस समूह में शामिल करने की मंशा जाहिर की थी। कब? 2020 में अमेरिका ने इसमें भारत को शामिल करने की मंशा जाहिर की थी, परंतु नहीं हो पाया। वित्तीय कार्रवाई कार्यबल, अगला संगठन पढ़ते हैं एफ ए टी एफ, ठीक है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। पिछली बार आपका ब्लैक लिस्ट में जाते जाते से बच गया पाकिस्तान, ठीक है, लेकिन अभी देखते हैं कौन कौन से कंट्री अभी हैं, चूँकि वो ग्रे लिस्ट में था वो शायद निकल, हाँ वो निकल चुका है बाहर। अब देखते हैं चलिए कौन कौन से कंट्री इसमें अभी एफ ए टी एफ में आखिर किसको किसको डाला गया है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें कौन कौन से कंट्री आते हैं, कौन कौन से सदस्य है इसमें, इसके कार्य क्या है, कब कब ये काम करता है, इसका उद्देश्य क्या है एफ ए टी एफ का बनाने के पीछे रीजन, चलिए देखते हैं। परिचय इसका है, जी सेवन शिखर सम्मेलन करवाता है, जी सेवन शिखर सम्मेलन सत, सॉरी उन्नीस सौ नवासी द्वारा गठित ये किया गया है, ठीक है। एक अंतर सरकारी संगठन है ये, ये क्या है, एक अंतर सरकारी संगठन है। मुख्यालय इसका पेरिस में है, ठीक है। ओ ई सी डी के मुख्यालय में ही इसका भी मुख्यालय है, जहाँ ओ ई सी डी का मुख्यालय है उसी मुख्यालय में इसका भी मुख्यालय है। सदस्य देश उनचालीस है, थर्टी नाइन है, उनचालीस देश इसमें एफ ए टी एफ में आते हैं। इसका जो कार्य है एफ ए टी एफ का, मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने के उपायों की जांच करना, उनका विकास करना, आतंकवाद के वित्त पोषण से निपटने के लिए वैश्विक मानक निर्धारित करना। देखिए कोई भी कंट्री अगर एफ ए टी एफ में उस उन देशों को डाला जाता है जो फंडिंग करते हैं आतंकवादियों को, आतंकवाद, आतंकवाद पर फंडिंग करते हैं, ऐसे देश को चुन चिन्हित किया जाता है और उनको एफ ए टी एफ में डाला जाता है, ठीक है। आतंकवाद पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों से जुड़े वित्तीय प्रावधानों को लागू करने में मदद करता है, ठीक है। कोई भी वित्तीय प्रावधान लागू करता है तो उसमें एफ ए टी एफ बहुत बड़ा अहम रोल निभाता है, क्योंकि आतंकवाद पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों से जुड़े वित्तीय प्रावधानों को लागू करने में मदद करता है। कोई भी देश को अगर मदद किया जाता है, पैसे के तौर पे पैसा दिया जाता है, मतलब फाइनेंस किया जाता है किसी भी कंट्री को, आर्थिक मदद दिया जाता है, तो देखा जाता है कि आखिर वो खर्च कहाँ कर रहा है। अगर आतंकवाद रोधी तत्व, आतंकवादियों के प्रोत्साहन में, उन लोगों को बढ़ावा देने में अगर खर्च किया जाता है तो वैसे देश को एफ ए टी एफ के लिस्ट में डाला जाता है। आतंकवाद, आतंकवाद के वित्त पोषण का पता लगाने, जांच करने और मुकदमा चलाने के लिए देशों की क्षमता का आकलन करना, इसके लिए ब्लैक और ग्रे सूची जारी किया जाता है। ब्लैक जो ब्लैक लिस्टेड हो गया वो समझ लो उस देश का पूरी तरह से बंटाधार हो जाएगा, ठीक है। ग्रे लिस्ट में डाला जाता है, कुछ स्थिति में रिस्ट्रिक्शन लगाया जाता है। ब्लैक लिस्ट में पूरी तरह से उसको कोई भी कंट्री ऋण नहीं देती है, ठीक है।
इसका जो उद्देश्य है, उद्देश्य आपको जानना पड़ेगा कि मनी लॉन्ड्रिंग, आतंकवाद के वित्त पोषण और अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय प्रणाली की अखंडता के लिए खतरों से निपटने के लिए मानक निर्धारित करना तथा कानूनी विनियामक और परिचालन उपायों के प्रभावी क्रियान्वयन को बढ़ावा देना इनका उद्देश्य है। सामूहिक विनाश के हथियारों के प्रसार के वित्त पोषण का मुकाबला करना भी इनका महत्वपूर्ण उद्देश्य है। हालिया आखिर मुद्दा का क्या है इसमें? दिसंबर 2022 में अवैध नशीली दवाओं के व्यापार के माध्यम से मनी लॉन्ड्रिंग की जा रही थी, ठीक है। इसे मनी लॉन्ड्रिंग भी बहुत होता है, चूँकि अब नशीले पदार्थों को गलत तरीके से पैसा इसमें व्यय किया जाता है। कोई भी अगर वर्ल्ड एजेंसियाँ किसी भी देश को, किसी भी कंट्री को पैसा देता है और उसको गलत तरीके से उन लोग वो फंडिंग करते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के द्वारा आतंकवादी को बढ़ा दिया, बढ़ावा दिया जाता है। आपका नशीली दवा, नशीली दवाएँ, आपका अफीम हो गया, तरह तरह से ड्रग्स हो गए, ये सबको हवाला के ज़रिए ये सब इधर उधर किया जाता है, जिसके कारण उस पर रोक लगाने के लिए भी ये काम करती है। अक्टूबर 2022 में म्यांमार को ब्लैक सूची में शामिल किया गया। ब्लैक सूची में म्यांमार को 2022 में शामिल किया गया, ठीक है। और और कौन कौन सी कंट्री है जिसको शामिल किया गया था? आपका है ईरान है, उत्तर कोरिया है, ठीक है। आपका कौन सा है? म्यांमार, ईरान, उत्तर कोरिया, ये सबको ब्लैक लिस्ट में डाला गया है। सितंबर 2022 में इंटरपोल के साथ मिलकर अवैध संपत्ति की वसूली के लिए अपराधियों को उनके अवैध धन से वंचित करने की पहल शुरू की है, ठीक है। एफएटीएफ और भारत, आखिर क्या रिलेशन है एफएटीएफ और भारत के बीच में? तो वर्ष भारत वर्ष 2010 में एफएटीएफ का सदस्य बना। कब बना था? 2010 में एफएटीएफ का सदस्य बना भारत, इंडिया। भारत में मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद की समस्या का गंभीर शिकार है। भारत भी ऐसे कंट्री में आता है जो मनी लॉन्ड्रिंग हो गया, आतंकवाद हो गया की समस्या से गंभीर सम, गंभीर समस्या से शिकार है ये भी। इसलिए इससे निपटने के लिए एफएटीएफ के साथ व्यापक सहयोग कर रहा है। इसीलिए एफएडीएफ के एफएटीएफ के साथ व्यापक सहयोग इंडिया कर रहा है। भारत एफएटीएफ के प्रावधानों और उपायों को लागू करता है, ठीक है। एफएटीएफ का कोई भी प्रावधान हो इंडिया लागू करवाता है, ठीक है। भारत एफएटीएफ के प्रावधानों को और उपायों को लागू करता है। चलिए अगला नेक्स्ट आपका संगठन है संयुक्त राष्ट्र और भारत का नॉर्म्स, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, यूनाइटेड नेशन काउंसिल यूएनएससी, ठीक है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। संयुक्त राष्ट्र का मुख्य संकट प्रबंधन निकाय है। संयुक्त राष्ट्र का मुख्य संकट प्रबंधन निकाय है कौन? यूएनएससी, यूएन का मुख्य संकट प्रबंधन निकाय है यूएनएससी। इसका प्रमुख उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा को बनाए रखना। इसका जो प्रमुख उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना है। इसके लिए इसे संयुक्त राष्ट्र के एक सौ तिरानवे सदस्य देशों पर बाध्यकारी दायित्वों को लागू करने का अधिकार प्रदान किया गया है। एक सौ तिरानवे जो कंट्री है उस पर बाध्यकारी कोई भी रूल लागू करने का, दायित्व को लागू करने का अधिकार प्रदान किया गया है। किसको? तो यो है आपका यूएनएससी को। ठीक है, इसके सदस्यों की कुल संख्या पंद्रह है, जिसमें से पाँच अस्थायी है और दस अस्थायी सदस्य है। ठीक है, कितने हैं? पंद्रह संख्या है इसका कुल जो सदस्यों की संख्या है पंद्रह है। पंद्रह में से आपका पाँच अस्थायी है और दस अस्थायी है। पाँच अस्थायी सदस्य हैं और अस्थायी सदस्यों में कौन कौन सी है? चीन है, फ्रांस है, रूस है, यूनाइटेड किंगडम है, आपका संयुक्त राज्य अमेरिका है। ठीक है, कौन कौन से कंट्री है? पाँच कंट्री और पांचों ये सब अस्थायी है। चीन हो गया, फ्रांस हो गया, रूस हो गया, यूके हो गया, संयुक्त राज्य अमेरिका। इन्हें सामूहिक रूप से पी फाइव के नाम से भी जाना जाता है। इन सभी कंट्री को पी फाइव के नाम से भी जाना जाता है। इन्हें वीटो पावर प्रदान की गई। ठीक है, कोई भी बात होता है तो अक्सर देखे होंगे आप लोग कि कोई भी पाकिस्तान पर कोई बात आता है तो चाइना हमेशा वीटो कर देता है। अगर इंडिया पर बात आता है तो अक्सर रूस हम लोगों को साथ देता है, वीटो कर देता है। ठीक है, तो ये सब चलते रहता है, चूँकि वीटो पावर उन लोगों को मिला हुआ है। इंडिया भी इस कतार में है कि आने वाले दिन में हो सकता है कि वीटो पावर हम लोगों को भी मिले और इसके सदस्यता हम लोग भी सदस्य बन जाए। अस्थायी सदस्य फिलहाल तो नहीं है। दस अस्थायी सदस्य, ये सदस्य संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा दो तिहाई बहुमत के माध्यम से निर्वाचित होते हैं। अस्थायी जो सदस्य होते हैं संयुक्त राष्ट्र महासभा के दो तिहाई बहुमत से निर्वाचित होते हैं, जो अस्थायी होते हैं। इनके कार्यकाल की अवधि दो वर्ष होती है। इनका जो कार्यकाल होता है इनकी अवधि दो वर्ष होती है। इन्हें वीटो पावर प्रदान नहीं किया जाता है। कोई भी अस्थायी सदस्य जो होते हैं, दस जो होते हैं, उनको वीटो पावर नहीं दिया जाता है। ठीक है, चलिए आगे आते हैं आपका यूएनएससी की अध्यक्षता। प्रत्येक सदस्य को केवल एक एक माह के लिए यूएनएससी की अध्यक्षता करने का अवसर दिया जाता है। अध्यक्षता के लिए सदस्य देशों के नाम के अंग्रेजी वर्णमाला का पालन किया जाता है। ठीक है, अंग्रेजी वर्णमाला का पालन किया जाता है, जैसे A B C D F G से जेड तक जो जो शुरुआत होगा शुरू से इसी तरह एंड करते जाएगा। और एक पर एक माह के लिए, केवल एक माह के लिए अध्यक्षता यूएनएससी में करता है। ठीक है, संघर्ष को रोकने रोकने के लिए यूएनएससी के पास कौन से साधन हैं? ठीक है, कौन से साधन इसको रोकने के लिए, संघर्ष को रोकने के लिए कौन से साधन, तो बताना चाहेंगे। संयुक्त राष्ट्र का चार्टर यूएनएससी को अधिकार प्रदान करता है कि वह संघर्ष को, संघर्ष में शामिल पक्षकारों से वार्ता या मध्यस्थता या शांतिपूर्वक तरीके से कोई समाधान निकाले। ऐसा नहीं होने पर या यूएनएससी को अधिक मुखर कार्रवाई करने का अधिकार भी देता है। अगर कोई कंट्री संघर्ष कर रहा है, किसी कारण से कोई संघर्ष रहता है तो संघर्ष शामिल पक्षकारों में या वार्ता करवाता है, मध्यस्थता करवाता है। अगर कोई नहीं सुनता है तो उस पर मुखर होकर कार्रवाई करने का भी अधिकार दिया गया है। ठीक है, जैसे प्रतिबंध लगाना, प्रतिबंध लगा देगा, बल प्रयोग करना आदि, ये सब यूएनएससी को दिया गया है। आगे देखिए, पीस कीपिंग मिशन या शांति स्थापना मिशन यूएनएससी के संघर्ष प्रबंधन कार्यों का सबसे प्रमुख उदाहरण है। पीस कीपिंग मिशन मतलब किसी भी देश में शांति स्थापित करना, ये भी इनका कार्य है। संघर्ष प्रबंधन कार्यों का सबसे प्रमुख उदाहरण है। अन्य तथ्य जो इससे संबंधित तथ्य हैं वो देख लेते हैं। चलिए, इसमें प्रतिनिधित्व पर आधारित एक बहुपक्षीय संरचना का आह्वान किया गया है। यह संरचना आतंकवाद, कट्टरपंथ, महामारी तथा खतरों जैसी अन्य उभरती चुनौतियों से निपटने के लिए आवश्यक है। भारत ने अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखने पर आयोजित यूएनएससी की खुली चर्चा की अध्यक्षता करते हुए यह विचार प्रभावित किया है, सॉरी प्रस्तावित किया है। भारत ने दिसंबर भारत ने दिसंबर 2022 के लिए यूएनएससी की अध्यक्षता ग्रहण की थी। ज्ञातव्य है कि दिसंबर माह यूएनएससी में अस्थायी सदस्य के रूप में भारत के दो वर्षों के कार्यकाल का अंतिम महीना भी था। ठीक है, यूएनएससी में अस्थायी सदस्य के रूप में भारत ने दो वर्षों के कार्यकाल का अंतिम महीना भी था। ठीक है, चलिए आज यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि पूरा कंटेंट हम बहुत बढ़िया से बना रहे हैं भाई, बहुत मेहनत कर रहे हैं। आप भी चाहिए तो पूरा नोट्स को पीडीएफ बहुत बढ़िया से बनाए हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप इसको देखते जाइए, लिखते जाइए, बनाते जाइए। आप नोट्स को पूरी तरह से बना सकते हैं, बहुत ही हेल्पफुल होगा आपको आने वाले एग्जाम के लिए, किसी भी प्रिपरेशन कर रहे हो, क्योंकि संगठन तो पूछे ही जाते हैं। आप बिल्कुल आप कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आशा करता हूँ आप लोग सारे खुश होंगे। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर करना ना भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए। Thank you.